कि which of the following property generally decreases along the period. जब हम पीरियड में जाते हैं, कहाँ जाते हैं हम? पीरियड में, मतलब रो में जाते हैं, लेफ्ट टू राइट जाते हैं, तो क्या डिक्रीज होता है? तो अगर हम पीरियड की बात करें तो ये हमारा छोटा सा पीरियोडिक टेबल है, इसका हमने क्या बना लिया, डायग्राम बना लिया। ये एस है, ये डी है, ये कौन है, पी है। अगर मैं बात करूं आपसे तो लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो जेड इफेक्टिव क्या होता है, इंक्रीज। तो क्या होगा, आयोनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज होगी, साइज क्या होगा, डिक्रीज होगा। साइज क्या होगा, डिक्रीज होगा। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। अब मुझे बताइए कि आयोनाइजेशन एनर्जी क्या हो रही, इंक्रीज, तो ये तो हमारा रॉन्ग हो गया। देन मेटालिक कैरेक्टर देखते हैं अभी, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी भी इंक्रीज, मतलब ये भी रॉन्ग हो गया। वैलेंसी की बात करें तो यहाँ पर, यहाँ वाले प्लस वन, यहाँ वाले प्लस टू, यहाँ वाले कितनी प्लस थ्री, यहाँ वाले कितनी प्लस फोर, तो वैलेंसी भी क्या होती है, इंक्रीज होती है, मतलब ये वाला ऑप्शन भी हमारा क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। बट अगर हम बात करें मेटालिक कैरेक्टर की, तो मेटालिक कैरेक्टर कैसे डिक्रीज होता है वो देखिए कि यहाँ पर हमारे कौन होते हैं, सारे के सारे मेटल्स होते हैं। सारे के सारे क्या होते हैं, मेटल्स। मिड में क्या आते हैं फैकल्टीज, ये आते हैं हमारे कौन, मेटलॉइड। क्या आते हैं हमारे, मेटलॉइड आते हैं। देन कौन आते हैं हमारे, सारे के सारे नॉन मेटल आते हैं। सारे के सारे कौन आते हैं हमारे, नॉन मेटल आते हैं। अब मुझे बताइए कि मेटल को मेटल क्यों बोला जाता है? तो मेटल को मेटल इसलिए बोला जाता है क्योंकि वो जल्दी से इलेक्ट्रॉन लूज करके क्या बनाते हैं, केटायन बनाते हैं। इसका मतलब क्या होगा कि जिसकी आयोनाइजेशन एनर्जी कम होगी उसका मेटालिक कैरेक्टर उतना ही ज्यादा होगा, बट जिसकी आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होगी उसका मेटालिक कैरेक्टर क्या होगा, उतना ही कम होगा। क्यों? क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन निकालना नहीं चाहता, वो इलेक्ट्रॉन को क्या रखना चाहता है, अपने पास रखना चाहता है। इसलिए मेटालिक कैरेक्टर किसका ज्यादा होता है, यहां पर जो हमारा मेटालिक कैरेक्टर होगा वो सबसे ज्यादा होगा, जबकि जो नॉन मेटालिक कैरेक्टर है वो हमारा कहां ज्यादा होगा, राइट हैंड साइड पर ज्यादा होगा। तो आपका सबसे ज्यादा मेटालिक कैरेक्टर मिलता है ग्रुप 17 में, सबसे ज्यादा नॉन मेटालिक कैरेक्टर ग्रुप 17 में, और सबसे ज्यादा मेटालिक कैरेक्टर कहां पर, फर्स्ट ग्रुप में मिलता है। इसलिए metallic character left to right क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। इसलिए ऑप्शन बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए।